गैप बना रहता है, उसको हम लोग द्वंद्व समास कहते हैं। फिर आता है हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, हाथ मलने मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो उसका हमारा होता है पछताना। हाथ मलने का मतलब होता है पछताना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उल्टी गंगा बहाना लोकोक्ति का क्या अर्थ होता है? तो विरुद्ध करना, कार्य करना। अगर कोई व्यक्ति किसी के विरुद्ध कार्य करता है तो उसे हम बोलते हैं उल्टी गंगा बहाना। अगला प्रश्न है हमारा, कम्युनिकेशन का अर्थ क्या होता है? तो कम्युनिकेशन का अर्थ होता है संप्रेषण। ठीक है, कम्युनिकेशन शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो कम्युनिकेशन भाषा की जो उत्पत्ति है वो लैटिन भाषा से हुई है। आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, ये क्वेश्चन आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है। कम्युनिकेशन शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है, किस भाषा के शब्द से हुई है? तो ये लैटिन भाषा से हुई है। ग्रीक, अंग्रेजी, जर्मन, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संप्रेषण की सर्वाधिक परिभाषा किसने दी है? तो संप्रेषण की सर्वाधिक परिभाषा जो है वो अरस्तु के द्वारा दी गई है। और अरस्तु ने तीन लोगों को बहुत ही ज़्यादा मेन माना था अपने परिभाषा में। किसको किसको? प्रेषक, संदेश और प्राप्तकर्ता को, यानी कि सेंडर, मैसेज और रिसीवर को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्तोत्र, संवाद और प्राप्तकर्ता किसके आवश्यक घटक हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा संचार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरस्तु मॉडल के कितने तत्व होते हैं? तो अरस्तु मॉडल के तीन तत्व होते हैं, मैंने अभी आप लोगों को बताया भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौखिक और लिखित संप्रेषण किसके अंतर्गत आते हैं? तो अशाब्दिक संप्रेषण के अंतर्गत आते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही।